सूत जी ने ब्राह्मणों से कहा, ब्राह्मणों, भक्तों की रक्षा करने वाले Mahakal नामक ज्योतिर्लिंग का महात्म्य हमेशा ही भक्ति को बढ़ाने वाला है। हम सबको इसे बहुत ही स्नेह और आदर के साथ सुनना चाहिए। ये उज्जैन की बात है। उज्जैन में एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था चंद्रसेन। चंद्रसेन नाम के जो राजा थे, यह संपूर्ण शास्त्रों के तत्व को जानते थे, शिव भक्त थे और साथ ही में जितेंद्रिय भी थे। इनके मित्र राजा मणिभद्र जी शिव के पार्षदों में प्रधान तथा सर्वलोक वंदित थे। एक समय की बात है कि मणिभद्र जी इनके ऊपर प्रसन्न हो गए और प्रसन्न होकर चिंतामणि नाम की महामणि अपने मित्र को प्रदान की, जो कौस्तुभ मणि के समान तथा सूर्य के समान चमकती थी। सुनने, देखने और ध्यान करने पर यह मणि निश्चय ही मंगल प्रदान करती थी। भगवान शिव के भक्त राजा चंद्रसेन जब भी उस चिंतामणि को अपने कंठ में धारण करके अपने सिंहासन पर बैठते थे, तब देवताओं में सूर्य नारायण की भांति उनकी शोभा बढ़ती थी। चंद्रसेन के कंठ में जो यह चिंतामणि शोभा देती थी, इसे सुनकर समस्त आसपास के राजाओं के मन में इस मणि के प्रति लोभ जागृत हो गया और वह शुभद रहने लगे। तदंतर दूसरे राजाओं ने आपस में संकेत और सलाह करके अपनी चतुरंगणीय सेना के साथ राजा चंद्रसेन पर आक्रमण कर दिया। अपनी नगरी को दूसरे राजाओं द्वारा घिरी हुई देख राजा चंद्रसेन भगवान शिव महाकालेश्वर की शरण में गए। वह मन को संदेह रहित करके दृढ़ निश्चय के साथ उपवास पूर्वक दिन रात अनन्य भाव से भगवान शिव Mahakal की आराधना करने लगे। उन दिनों एक ग्वालिन उज्जैनी में रहा करती थी। उसका एक पांच वर्ष का पुत्र था। अपने बालक को ले लेके वह भी Mahakal के मंदिर गई हुई थी। राजा चंद्रसेन द्वारा की गई Mahakal की पूजा को उन दोनों ने बहुत ही आदर के साथ देखा। इतना आश्चर्यमय उत्सव देखकर दोनों ने भगवान शिव को प्रणाम किया। फिर वह अपने घर को वापस लौट आए। ग्वालिन का बालक जो इस पूजा को देखकर बहुत ही आकर्षण में आ गया, उसके भी मन में भगवान शिव की पूजा का विचार उत्पन्न हुआ और वह एक बहुत ही सुंदर पत्थर लेकर आया, जिसे उसने अपने शिविर से थोड़ी ही दूर एक एकांत स्थान पर रख दिया और उसी को शिवलिंग माना।
फिर इस प्यारे से छोटे से बालक ने इधर उधर से भगवान शिव की पूजा के लिए कुछ सामान इकट्ठा किया। निवेद ना मिलने के कारण उसने अपने मन से ही काल्पनिक निवेद भगवान शिव को अर्पण किए। फिर इस बालक ने भिन्न भिन्न तरीके से भगवान शिव के आगे नृत्य किया और बार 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 उत्तम भक्ति भाव के साथ भगवान शिव के श्री चरणों में अपना शीश झुकाया। पहले तो ग्वालिन अपने बेटे को यूं भक्ति में मगन देख बहुत ही खुश हुई। फिर कुछ देर व्यतीत हो जाने के बाद उसने अपने बेटे को खाना खाने के लिए बुलाया, परंतु उसका बेटा तो भक्ति में इतना मगन था कि उसने सुना ही नहीं। कुछ देर और व्यतीत हो जाने के बाद ग्वालिन ने उसे खींचा कि वह उठ जाए और खाना खा ले, परंतु उसके बेटे ने फिर उसकी बात नहीं सुनी। अब ग्वालिन को गुस्सा आ गया। फिर उसने अपने बेटे को खूब मारा और गुस्से में शिवलिंग उठाकर दूर कहीं फेंक दिया। बेचारा बालक, इसकी आंखों से आंसुओं की धारा बहने लगी। अपनी माँ द्वारा अपनी पूजा को नष्ट हुआ देख बेचारा मूर्छित होकर गिर पड़ा। जब उस बालक ने अपनी आंखें खोली तो उसने एक चमत्कार देखा। उसका वह शिविर एक भव्य और सुंदर मंदिर में बदल चुका था। तरह तरह के हीरो जड़े खंभे और चबूतरे और स्वर्ण के कलश उस मंदिर की शोभा बढ़ा रहे थे। हमारे ओढरदानी भगवान शंकर की इतनी कृपा देखकर वह बालक परमानंद के समंदर में डूब गया। वह शिविर इंद्र भवन के समान दिखाई देता था। जब प्रदोष काल में उस बालक ने अंदर जाकर अपनी माँ को देखा तो उसकी माँ एक सुंदर पलंग पर सो रही थी। उसके अंगों पर भिन्न भिन्न तरीके के आभूषण थे और उन आभूषणों की चमक से वह किसी देवी के समान जान पड़ती थी। अपने बेटे की वजह से भगवान शिव की ऐसी कृपा देखकर उसने अपने पुत्र को हृदय से लगा लिया और फिर राजा चंद्रसेन को सूचित किया। राजा अपना नियम पूरा करके रात को अपने सैनिकों, अपने सलाहकारों के साथ उनसे मिलने गए। भक्ति का वह प्रभाव जो भगवान शंकर को संतुष्ट करने वाला है, वह देखकर उन सभी की आंखों में परमानंद के आंसू आ गए और उन सब ने उस बालक को अपने हृदय से लगा लिया। इस बारे में बात करते करते पूरी रात क्षण भर में ही व्यतीत हो गई। बाकी के जो राजा चंद्रसेन पर आक्रमण करने आए थे, उनके गुप्तचरों ने जब सवेरे जाकर उनको यह हाल बताया तो वह सर सभी आश्चर्य में डूब गए। उन्होंने सोचा, जिस नगर के छोटे छोटे बालक भी इतने भारी शिव भक्त हैं, तो राजा चंद्रसेन पर तो भगवान शिव की ना जाने कितनी कृपा होगी।
उन्होंने आपस में सलाह की कि राजा चंद्रसेन से दुश्मनी नहीं करनी चाहिए, बल्कि दोस्ती कर लेनी चाहिए। इससे भगवान शिव की कृपा उनके ऊपर भी बनेगी। इस तरह से राजाओं के हृदय में परिवर्तन हुआ और उन्होंने अपने हथियार डाल राजा चंद्रसेन से दोस्ती की। राजा चंद्रसेन की आज्ञा लेकर वह उनकी नगरी के भीतर गए। वहां जाकर सबसे पहले उन्होंने Mahakal की पूजा की और फिर ग्वालिन और उसके बेटे के भाग्य की भूरी भूरी प्रशंसा की। फिर वह उनसे मिलने उनके घर गए। वहां पर राजा चंद्रसेन ने आगे बढ़कर उन सबका स्वागत सत्कार किया और बहुमूल्य आसन उन सभी राजाओं को बैठने के लिए दिए गए, जिन पर बैठ के उन्हें बहुत ही आनंद और प्रसन्नता हुई। साथ ही महादेव को प्रसन्न करने के लिए उन राजाओं ने उस बालक को बहुत सारे उपहार दिए। इस बालक को सभी गोप बालकों का राजा बनाया गया। कुछ ही देर में वानरराज हनुमान जी, सभी राजाओं द्वारा पूजित वानरराज हनुमान जी वहां प्रकट हुए। उन्होंने उस बालक को अपने हृदय से लगाया और सबकी तरफ करुणा से देखते हुए बोला कि सभी देहधारियों को ये बात जाननी चाहिए कि भगवान शिव के अलावा और कोई भी उत्तम गति नहीं है। आगे हनुमान जी उस बालक की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि ये कितनी अच्छी बात है कि इस बालक ने सिर्फ पूजा देखकर वहाँ से ऐसी प्रेरणा ली कि इसने बिना मंत्रों के, बिना किसी विधि विधान के भगवान शिव को संतुष्ट कर उनकी कृपा पाई। यह बालक भगवान शिव का उत्तम भक्त है, इसे मोक्ष और भोग दोनों की ही प्राप्ति होगी। आगे हनुमान जी कहते हैं कि यह बालक श्रीकर के नाम से प्रसिद्ध होगा। साथ में हनुमान जी यह भी बताते हैं कि इस बालक की वंशावली में आठवीं पीढ़ी में नंद जी उत्पन्न होंगे, जिनके यहाँ पर साक्षात भगवान नारायण श्री कृष्ण के रूप में उनके पुत्र बनकर प्रकट होंगे। हनुमान जी ने बालक को हृदय से लगाया और फिर उसे शिव उपासना की वो विधि बताई जो भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। ऐसा कर हनुमान जी ने उस बालक से और फिर राजा चंद्रसेन से जाने की अनुमति ली और बाकी राजाओं के देखते देखते वह वहां से अंतर्ध्यान हो गए। तो इस प्रकार से जितने भी राजा आए थे वह सम्मानित होकर राजा चंद्रसेन की आज्ञा लेकर जैसे आए थे वैसे ही वापस लौट गए। वह गोप बालक भी दूसरे ब्राह्मणों के साथ मिलकर प्रतिदिन भगवान शिव की पूजा अर्चना करने लगा। साथ ही में राजा चंद्रसेन और वह गोप बालक मिलकर Mahakal जी की सेवा करने लगे। इसी प्रकार उन्होंने भोग और मोक्ष को पाया, साथ ही में उत्तम गति को प्राप्त हुए।
भक्तवत्सल भगवान शंकर, Mahakal भगवान शंकर अपने भक्तों की सदा ही रक्षा करने वाले हैं, साथ ही में दुष्टों का संहार करते हैं। यह आख्यान सभी मनोकामनाएं पूर्ण करने वाला है तथा स्वर्ग की प्राप्ति कराने वाला है। धन्यवाद।